नमस्कार, welcome to A S kitchen's new video. आज बनाएँगे हम बाथू दाल, जिसे बिहार में दलसग्गा कहते हैं। आपके यहाँ क्या कहते हैं ये आप हमें ज़रूर बताएँ। और बथुआ ठंडे के दिन में बहुत ही हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और ये खाने में भी बहुत ही लजीज बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बथुए को बारीक बारीक काट लेंगे और उसे साफ़ करके अच्छी तरह से रख लेंगे। और दा, चने दाल को हम रात भर भिगो के रखेंगे और उसके बाद हम इसे कुकर में डालेंगे और बथुआ को भी डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल के इसे पाँच सात विसिल आने तक कुक करेंगे। आप देख सकते हैं हमने कुकर में दाल और बथुआ को डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल के इसे हम चूल्हे पे चढ़ा देंगे। उसके बाद हम अलग से अब मसाला तैयार करेंगे इसमें डालने के लिए। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने हल्दी डाल दिया है और इसका लीड लगा के हम चार से पाँच सीटी इसे देने देंगे, थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे और उसके बाद इसे चढ़ा देंगे ताकि ये दाल और बथुआ अच्छे से कुक हो जाए। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा बन के तैयार होता है। तो आपने दे, आप जैसे देख सकते हैं कि मैंने कुकर चढ़ा दिया है और अब हम मसाला तैयार करेंगे जिसमें अदरक, काली मिर्च, जीरा, लहसुन ये सबको पीस लेंगे और उसको उसके बाद हम एक कढ़ाई चढ़ाएँगे जिसमें तेल डाल देंगे, दो तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च, जीरा, दालचीनी और एक इलायची तोड़ के डाल देंगे। और फिर इसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज में थोड़ा सा नमक डाल के हम इसे सुनहरा होने तक भूनेंगे। जब प्याज सुनहरा हो जाए तब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, ये सारे मसाले हम इसमें डालेंगे और डालने के बाद इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। और हाँ, ये इसमें हम एक पिंच हींग भी डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और इसको अच्छी तरह से हम भून के और उसके बाद हम कुक किया हुआ दाल इसमें इसको द, दस से पंद्रह मिनट तक इसको भूनेंगे और कुक किया हुआ दाल इसमें मिला देंगे। और उसके बाद इसमें हम कसूरी मेथी और गरम मसाला डालकर इसे मिलाएँगे। आप देख सकते हैं हमारा दाल कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। और, और फिर हम इसमें धनिया पत्ती और थोड़ा सा ऊपर से एक चम्मच हम घी मिलाएँगे जिससे इसका फ्लेवर और ही अच्छा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।